Hello dear friends, welcome back in the electro magno. So guys, this is the sixth lecture of electrical machine. और इससे पहले हमने पांच लेक्चर अपलोड किए हैं। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखे तो आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, देखिए वो ज़रूरी लेक्चर है। इससे पहले आपको वो चीज़ समझनी पड़ेगी। उसमें हमने कुछ बेसिक टर्म्स देखी है, कुछ बेसिक लॉ, कुछ रूल्स जो आपको हेल्प करेंगे Electrical Machine को समझने में। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे तो आगे तो अब अब Electrical Machine को शुरू कर दिया, अब हमने आज से हमने शुरू ही कर दिया है। तो बीच बीच में उनकी टर्म्स, जो रूल्स है, लॉ हैं, वो यूज़ होंगे बीच बीच में। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आपको दिक्कत करेंगे आगे। अगर आपको वो क्लियर ना हो कंसेप्ट तो पहले उन कंसेप्ट को आप क्लियर कर लीजिए। लेकिन अगर आप इस वीडियो को देखने आ ही गए हैं, देख लीजिए। इसमें कुछ ज़्यादा हम फंडे यूज नहीं करेंगे पिछले वाले, इसमें हम बस कंस्ट्रक्शन जानेंगे, dc machine की कंस्ट्रक्शन जानेंगे। तो इस वीडियो को देख के फिर आप वहाँ पे मूव हो सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे प्लेलिस्ट का, Electrical Machine की प्लेलिस्ट मैंने बनाई है, उसमें सारे के सारे लेक्चर आपके सीक्वेंस वाइज आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो लेक्चर्स देखने के लिए आपने प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पे Electrical Machine नाम की प्लेलिस्ट है, उसमें सारे लेक्चर सीक्वेंस में कोई मिस नहीं करना है, कोई बड़े लेक्चर नहीं, छोटे छोटे लेक्चर हैं। ठीक है, तो दोस्तों आज है हमारा dc machine की हमने कंस्ट्रक्शन जाननी है। तो दोस्तों dc machine यानी कि डीसी जनरेटर और डीसी मोटर, डीसी जनरेटर और डीसी मोटर आप कहते हैं dc machine में। तो dc machine की हमने आज कंस्ट्रक्शन जाननी है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो dc machine होती है उसकी कंस्ट्रक्शन की बात करें तो डीसी मोटर हो या डीसी जनरेटर हो, दोनों कंस्ट्रक्शन वाइज सेम होते हैं। वर्किंग दोनों की अलग अलग होगी। ठीक है, वर्किंग दोनों की अलग अलग होगी, तो उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे कि जो डीसी जनरेटर है उसकी वर्किंग किस तरह से रहती है और डीसी मोटर वो किस तरह से काम करती है, दोनों की अलग अलग रहती है, तो वो हम जानेंगे अच्छी तरह से। तो अभी फ़िलहाल फोकस कीजिए dc machine की कंस्ट्रक्शन के ऊपर। ओके, तो दोस्तों जैसे कि dc machine में आपके डीसी जनरेटर आ गया, डीसी मोटर आ गई। डीसी जनरेटर और डीसी मोटर की कंस्ट्रक्शन सेम रहेगी जैसे कि मैंने आपको बताया। तो हम पहले जानते हैं कि जो जनरेटर होता है और जो मोटर होती है वो एक्चुअली करते क्या है। जनरेटर जनरेट कर रहा है, क्या सच में जनरेट कर रहा है? आप सोचिए, क्या हम एनर्जी को जनरेट कर सकते हैं? Law of conservation of energy क्या बोलता है? क्या बोलता है? ऐसा बोलता है कि आप एनर्जी को जनरेट कर सकते हैं? नहीं ना। क्या बोलता है? Law of conservation of energy हमें बोलता है कि हम एनर्जी को क्रिएट नहीं कर सकते, ना उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। हम एनर्जी की एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। Okay, energy can neither be created nor destroyed, it can only be converted from one form to another form. Okay, so तो यहाँ पे जो जनरेटर का जो नाम रखा है जनरेटर, ये जो इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रहा है, क्या सच में कर रहा है कि कन्वर्ट कर रहा है, क्या कर रहा है? तो भैया ये कन्वर्ट कर रहा है। जो जिसने इसका नाम जनरेटर रखा तो उन्होंने ठीक रखा है, ठीक रखा है, ठीक है। तो दोस्तों हमें पता है कि जो जनरेटर होता है वो क्या करता है, वो हमें, हम उसको मैकेनिकल एनर्जी देते हैं, वो आउटपुट में हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी देता है। मोटर क्या करती है, मोटर को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हैं, वो हमें आउटपुट में मैकेनिकल एनर्जी देता है, ठीक है। तो ये कन्वर्जन हो रहा है, वन फॉर्म ऑफ एनर्जी से दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में हमें कन्वर्जन मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे कोई जनरेशन नहीं हो रही है, यहाँ पे सिर्फ एनर्जी कन्वर्ट हो रही है, वन फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है और कुछ नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे डीसी जनरेटर में हम मैकेनिकल एनर्जी उसको देंगे, लेकिन वो आउटपुट में हमें जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी देगा, जो उसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी उसमें बनती है कन्वर्ट होके, वो बनती है एसी। लेकिन भैया हमें तो चाहिए डीसी, क्योंकि ये डीसी जनरेटर है ना, डीसी चाहिए। तो क्या करता है फिर, इसमें हमने कम्यूटेटर लगाए होते हैं। कम्यूटेटर होते हैं dc machine में, और dc machine में कम्यूटेटर का पर्पस अलग अलग होता है, जनरेटर के लिए अलग होता है और मोटर के लिए अलग होता है। जनरेटर के केस में कम्यूटेटर इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो एसी में बनी है उसको डीसी में कन्वर्ट करता है। मोटर के केस में जो हम डीसी पावर बाहर से दे रहे हैं मोटर के लिए, उसको एसी में कन्वर्ट कर रहा है और यूनिडायरेक्शनल टॉर्क प्रोवाइड कर रहा है मोटर के केस में। तो बात करते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन की, जो कि बिल्कुल सेम रहेगी मोटर या जनरेटर दोनों के लिए। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता दूं, इसमें दो हमारे मेन पार्ट रहेंगे। यहाँ पे मैंने बनाने की कोशिश की है, लेकिन सॉरी अगर आपको आ, समझ ना आए इसमें, लेकिन मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। उतना अच्छा डिज़ाइन नहीं बना, मैं यहाँ पे फ़ोटो एक लगा दूँगा, उसमें आप समझ लेना। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको इस बोर्ड का एक फ़ोटो खींच के वहाँ पे लगा दूँगा, ताकि अभी आपको थोड़ा उतना अच्छा विजिबल नहीं हो रहा है, ये फ़ोन से शूट हो रही है और बोर्ड भी छोटा है, तो इतना ही हो सकता है मेरे से। अभी जो dc machine होगी उसमें हमारा एक आउटर पार्ट रहेगा, ये हमारा आउटर पार्ट है, ठीक है, ये हमारा आउटर पार्ट है जो कि स्टेशनरी रहेगा। ये आउटर पार्ट हमारा स्टेशनरी है, इसको हम बोलेंगे स्टेटर। इस स्टेटर के ऊपर हमारी क्या क्या चीज़ें हैं वो जानते हैं, लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दो हमारे मेन पार्ट रहेंगे। जो dc machine के दो पार्ट रहेंगे, एक रहेगा स्टेशनरी पार्ट जो कि बाहर का पार्ट है वो स्टेशनरी है, उसको हम बोलते हैं स्टेटर, और जो इंटरनल पार्ट है जो कि रोटेटिंग है उसको हम बोलते हैं रोटर, उसको हम बोलते हैं रोटर। जो बाहर आपका स्टेशनरी पार्ट है उस पर जो आपकी वाइंडिंग होती है उसको बोलते हैं फील्ड वाइंडिंग या एक्साइटेशन वाइंडिंग बोलते हैं, और जो रोटर है उस पर जो वाइंडिंग होती है उसको हम बोलते हैं आर्मेचर वाइंडिंग, उसको हम बोलते हैं आर्मेचर वाइंडिंग। क्लियर। अब हम जाते हैं इसको डिटेल में। तो ये आपका जो स्टेटर है बाहर, इसमें जो बाहर स्टेटर का आउटर पार्ट जो है इसको हम बोलते हैं फ्रेम, इसको बोलते हैं हम फ्रेम और योक, फ्रेम और योक इसको बोलते हैं। और जो ये फ्रेम और योक होता है दोस्तों, ये स्मॉलर अगर Machine है, अगर आपकी स्मॉल Machine है तो वो कास्ट आयरन का बना होगा। अगर आपकी Machine बड़ी है तो लार्जर Machine में ये आपका कास्ट स्टील या रोल्ड स्टील का बना होता है, कास्ट स्टील या रोल्ड स्टील का बना होता है। ओके, तो इस स्टेटर जो आपका स्टेशनरी पार्ट है इसमें जो बाहर वाला पोर्शन ये हो गया आपका फ्रेम यानी कि योक, योक हो गया। ये फ्रेम और योक का पर्पस क्या है, क्यों ये होता है, ये क्यों प्रोवाइड किया जाता है? जो कि स्मॉल Machine है कास्ट आयरन का होता है, और जो लार्जर Machine होती है उसमें ये उसमें कास्ट स्टील का होता है और रोल्ड स्टील का होता है। तो इसका जो पर्पस है, सबसे मेन पर्पस है इसका मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। ये मैकेनिकली प्रोटेक्ट कर रहा है, चाहे वो जनरेटर हो या मोटर हो, डीसी जनरेटर हो या डीसी मोटर हो, वो मैकेनिकली प्रोटेक्ट हो रहे हैं। किससे? योक के कारण, यानी फ्रेम के कारण वो प्रोटेक्ट हो रहे हैं, मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। और दूसरा, ये सपोर्ट कर रहा है पोल कोर्स को, जो पोल कोर्स हैं उनको सपोर्ट कर रहा है। क्या है पोल कोर्स आपके? जो ये आपके पोल है, मैंने यहाँ पे चार पोल बनाए हुए हैं, ठीक है, ये मैंने चार पोल बनाए हुए हैं यहाँ पे, दिस, दिस और ये, ये चार पोल है, इनको ये सपोर्ट कर रहा है, ये होल्ड किया हुआ है इनको, ठीक है। तो ये एक कोर है, जो वर्टिकल पोर्शन है इसको कोर बोलते हैं, और जो आगे जो है इस तरह से प्रोजेक्टेड पोर्शन है इसको बोलते हैं पोल शू, इसको बोलते हैं पोल शू। तो इस, ये सभी, आ, सभी पोल्स में ऐसा ही होगा, ये पोल कोर होगा और ये पोर्शन आपका ये पोल कोर है और ये आपका पोल शू होंगे, ठीक है, ये पोल शू है। जानते हैं इनका पर्पस अभी डिटेल में। तो ये इनको भी होल्ड कर रहा है, इन पोल्स को भी होल्ड कर रहा है, पोल कोर को होल्ड कर रहा है, पोल शूज़ को होल्ड कर रहा है, और साथ में ही इसका मेन कारण काम ये है कि ये हमें लो रिलक्टेंस पाथ प्रोवाइड कर रहा है। जो फ्लक्स है यहाँ पे नॉर्थ और साउथ पोल जैसे बन रहे हैं, तो नॉर्थ और साउथ पोल जैसे बन रहे हैं, यहाँ पे नॉर्थ पोल बनाया था मैंने, नॉर्थ पोल है साउथ पोल है, तो नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में जो फ्लक्स सेटअप हो रहा है तो उसके लिए reluctance, low reluctance path provide कर रहा है। मैंने आपको रिलक्टेंस बता दिया पिछली वीडियो में कि क्या होता है रिलक्टेंस। रिलक्टेंस मैंने बताया था कि आ, जो मैग्नेटिक फ्लक्स के लिए जो अपोजिशन होती है उसको रिलक्टेंस बोलते हैं। अगर वो कम होगी, रिलक्टेंस अगर कम होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्स आपका सेटअप होगा, ठीक है। अगर आपका रिलक्टेंस कम होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्स सेटअप होगा, अगर ज़्यादा होगा तो कम से कम फ्लक्स सेटअप होगा। तो आयरन का ये बना रहता है, जैसे कास्ट आयरन या कास्ट स्टील का होगा तो ये लो रिलक्टेंस पाथ प्रोवाइड करता है, जो कि यहाँ से मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेज इस साइड आई होंगी और इस तरह से क्लोज होंगी, इसमें ये मैग्नेटिक पाथ इस तरह से बन जाएगा इसका, ठीक है। नॉर्थ से निकलेंगी और साउथ में टर्मिनेट होगी, फिर ये इंटरनली, इंटरनली यहाँ से जाएंगी जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेज। तो लो रिलक्टेंस पाथ उसके लिए मिल रहा है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हो गए आपके, ये आपका पोल है, चार पोल का ही Machine बनाई है मैंने यहाँ पे, फोर पोल की Machine बनाई है। इसमें आपका जो रहेगा पहले पोल, ये आपके पोल कोर है, ठीक है, जिसके ऊपर आपकी जो फील्ड कॉइल्स होती है वो रैप की होती है, फील्ड कॉइल रैप की होती है। मैंने आपको बताया कि जो स्टेटर होता है उस पर आपकी फील्ड वाइंडिंग होती है और जो रोटर होता है उस पर आर्मेचर वाइंडिंग होती है। यहाँ पे आपकी फील्ड जो ये पोल है इस पे आपकी क्या होगी, फील्ड कॉइल्स होंगी। उन फील्ड कॉइल को जब सीरीज में कनेक्ट किया होगा इस तरह से, ये इसके साथ जुड़ी होंगी, ये इसके साथ जुड़ी होगी, ठीक है, और ये फिर ऐसे निकल के बाहर निकल जाएंगे टू पॉइंट, जिसमें हमने डीसी सप्लाई या देना है जो भी है, एक्साइटेशन इसमें देनी होती है। तो ये फील्ड कॉइल्स को सीरीज में जोड़ के फील्ड वाइंडिंग बन जाएगी, ठीक है। तो ये आपका कोर है जिसमें आपके कोर में आपकी ये माउंट की होगी फील्ड कॉइल्स। और जो शू है इसका क्या काम है, जो ये शू है, जो पोल शू है, ये क्या कर रहे हैं, पोल शू हमें यूनिफॉर्म जो मैग्नेटिक फ्लक्स है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फ्लक्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। इसमें आपके ये इंटरपोल भी रहेंगे, इंटरपोल भी आपके स्टेटर में ही माउंट रहेंगे इस तरह से। जो ये इंटरपोल है ये आर्मेचर रिएक्शन को न्यूट्रलाइज करने के लिए लगाए जाते हैं। आर्मेचर रिएक्शन क्या होती है वो हम आगे जानेंगे। और इसी तरह से इन पोल के फेसेस में भी कंपेंसेटिंग वाइंडिंग यूज होती है, जो कि आर्मेचर वाइंडिंग की सीरीज में होती है, जो कि आर्मेचर वाइंडिंग आपकी रोटर पे होती है। तो ये क्या होती है, ये पोल जो है, जो ये पोल है इस पर आपकी फील्ड कॉइल होंगी, ठीक है, इसमें आपकी फील्ड की कॉइल्स होंगी, ठीक है, इसमें आपकी फील्ड की कॉइल्स होंगी, ठीक है। और जो फील्ड कॉइल्स हैं उनको सीरीज में जब कनेक्ट किया जाएगा, जैसे मान लो ये इस तरह से सीरीज में कनेक्ट हुई है, ये इसके साथ कनेक्ट हुई है और ये इन कॉइल्स के साथ, और ये वाली कॉइल इसके साथ, और ये फिर इसका एंड यहाँ पे निकल गया, यहाँ पॉजिटिव दे दिया, नेगेटिव दे दिया, तो ये बन गई फील्ड वाइंडिंग, ठीक है। फील्ड कॉइल को जब आपने आपस में जोड़ा तो बन गई फील्ड वाइंडिंग। फील्ड वाइंडिंग आपकी कोई स्टेटर पोर्शन पे, स्टेटर में आए आपका बाहर का पोर्शन आ गया योक यानी कि फ्रेम, फिर उसके बाद इंटरपोल इसी में ही है बीच में जो ये इंटरपोल माउंट किए हुए, pole shoe, pole core, core आपका वर्टिकल पोर्शन है ये वाला, और ये आगे जो प्रोजेक्टेड पोर्शन है इसको बोलते हैं पोल शू, ठीक है। Pole core, pole shoe, pole core, pole shoe, this is pole core, pole core, this is pole shoe, ठीक है। और यहाँ पे देख लो ये कास्ट स्टील और रॉट आयरन लेमिनेशन का बनी होती है, पोल कोर और पोल शू की बात हो रही है, ठीक है। ये लेमिनेशंस का पर्पस यहाँ पे ये है कि यहाँ पे सिलिकॉन की थिन लेमिनेशन यूज़ की होती है इसको बनाने के लिए, ताकि लेमिनेशन इसलिए यूज़ की होती है ताकि एडी करंट लॉस को हम न्यूट्रलाइज कर सकें, कम कर सकें, ताकि एडी करंट लॉस को हम कम कर सकते हैं। और सिलिकॉन स्टील की ये लेमिनेशन इसलिए बनाई जाती है ताकि हम हिस्टेरिसिस लॉसेस को कम कर सकें। तो इसका जो पर्पस रहेगा पोल कोर और पोल शूज़ का, ये हमें जो फील्ड कॉइल है जो मैंने आपको बताया, इसमें जो फील्ड कॉइल आपकी रैप होती है, ठीक है, इस पर आपकी फील्ड कॉइल रैप होती है, इनको ये सपोर्ट करता है, इन फील्ड कॉइल को ये सपोर्ट कर रहा है। साथ में ही ये क्या है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फ्लक्स, जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स जैसे ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, तो नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ जैसे मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस निकल रही हैं, और यहाँ से फिर ये यहाँ से लो रिलक्टेंस पाथ आप इसको मिल रहा है, फ्रेम में से इसको लो रिलक्टेंस पाथ मिल रहा है वापस जाने के लिए, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, इस फ्लक्स को जो यहाँ से बन रहा है नॉर्थ पोल से जो निकल रहा है, यूनिफॉर्मली ये पोल शू डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं मैग्नेटिक फ्लक्स को, यूनिफॉर्मली मैग्नेटिक फ्लक्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं पोल शूज़, ठीक है। साथ में ही ये जो इंक्रीज कर रहे हैं cross sectional area of magnetic circuit, magnetic circuit का ये क्रॉस सेक्शनल एरिया को इंक्रीज कर रहे हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं हम रोटेटिंग पार्ट, यानी कि जो इन इनर पार्ट है, जो रोटेटिंग पार्ट है उसकी बात करते हैं। तो रोटेटिंग पार्ट दोस्तों जिसको हम आर्मेचर भी बोलते हैं, ठीक है, आर्मेचर भी इसको बोलते हैं। जो आर्मेचर कोर होता है आपका अंदर, वो आपका सिलेंड्रिकल शेप का होता है, ये आपका सिलेंड्रिकल शेप का होता है एक्चुअली, और इसमें कुछ स्लॉट कट किए जाते हैं। इसके इनर साइड के लिए स्लॉट इस तरह से कट किए गए हैं, इसमें अंदर के लिए स्लॉट कट किए जाते हैं ताकि यहाँ पे हम जो है आर्मेचर कॉइल को यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इन स्लॉट्स में आर्मेचर कॉइल्स को इंसर्ट किया जाएगा और उन्हीं आर्मेचर कॉइल्स को जब सीरीज में कनेक्ट किया जाएगा तो उसको हम बोलेंगे आर्मेचर वाइंडिंग, ठीक है, उसको बोलेंगे हम आर्मेचर वाइंडिंग। तो आर्मेचर वाइंडिंग रहेगी आपकी रोटेटिंग पार्ट यानी कि रोटर में, और जो फील्ड वाइंडिंग वो रहेगी आपकी बाहर। तो जो आपका सिलेंड्रिकल शेप का जो रहेगा आर्मेचर कोर आपका सिलेंड्रिकल शेप का रहेगा, और ये आपकी जो रोटेटिंग शाफ्ट है, जो आपकी रोटेटिंग शाफ्ट है जो आपकी किसी प्राइम मूवर के साथ कनेक्टेड होगी, जो शाफ्ट है उसके ऊपर ये कीड रहेगा, की की हेल्प से ये आर्मेचर कोर उसके साथ कनेक्ट रहेगा। आपकी शाफ्ट है कोई, ठीक है, इस तरह से मैं बना रहा हूँ। ये शाफ्ट जो है ना, इस ये इसकी ये मैंने की बना दी, इस शाफ्ट के साथ ये की की हेल्प से जुड़ा है। जो आर्मेचर कोर है आपका, ये आर्मेचर कोर ये आपका शाफ्ट के साथ की की हेल्प से जुड़ा है, ताकि शाफ्ट अगर मूव कर रही है, शाफ्ट अगर घूम रही है, उसी स्पीड से ये भी घूमेगा विदाउट एनी वाइब्रेशन, बिल्कुल पक्का इसके साथ जुड़ा रहेगा। जो रोटेटिंग पार्ट होगा उसको हम आर्मेचर कहेंगे। रोटेटिंग पार्ट क्या क्या है आपका, शाफ्ट प्लस आर्मेचर कोर। जो ये शाफ्ट है और जो ये आर्मेचर कोर है, ये दोनों को मिलकर क्या बन रहा है, आर्मेचर, यानी कि रोटेटिंग पार्ट बन रहा है। इसको हम आर्मेचर भी बोलते हैं। dc Machine में आर्मेचर अगर पूछा जाए कि आर्मेचर क्या है, आर्मेचर आपका रोटेटिंग पार्ट है जो कि जिसमें आपका आर्मेचर कोर है प्लस जो आपकी शाफ्ट है, ये दोनों एक दूसरे से कीड है। तो इसमें और क्या होता है, जो आर्मेचर कोर है इसमें आर्मेचर कोर आप में इसमें आपके स्लॉट्स कट किए हुए हैं और जिसमें आपके आर्मेचर वाइंडिंग है, और साथ में ही इसमें रहेंगे कम्यूटेटर्स बार, इसमें आपके कम्यूटेटर बार्स रहेंगे। जो आर्मेचर कोर है ये आपकी सिलिकॉन स्टील की लेमिनेशन से बना होता है, और जो सिलिकॉन स्टील की जो लेमिनेशन उसकी जो थिकनेस रहती है वो रहती है 0.4 से 0.6 एम एम थिक रहता है सिलिकॉन स्टील की लेमिनेशंस, ठीक है। दोस्तों जो ये आपका रोटेटिंग पार्ट है और जो स्टेशनरी पार्ट है इसके बीच का जो एयर गैप रहेगा वो रहेगा 0.5 से 1.5 एम एम आपका एयर गैप रहेगा। और जो आर्मेचर वाइंडिंग होगी जो आपकी रोटेटिंग पार्ट में रहेगी, यानी कि आर्मेचर पे जो आपकी आर्मेचर वाइंडिंग रहेगी वो उसको हम बोलते हैं हार्ट ऑफ Machine भी बोलते हैं, क्योंकि उसमें आपकी जो आपकी मैकेनिकल एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट वहाँ पे हो रही है, तो हार्ट ऑफ Machine उसी को कहा जाएगा। ठीक है, जो आर्मेचर वाइंडिंग है ये दो टाइप की होती है, लैप वाइंडिंग और वेव वाइंडिंग। लैप वाइंडिंग हम वहाँ पे यूज करते हैं जहाँ पे आपको हाई करंट लो वोल्टेज की रिक्वायरमेंट हो, और वेव वाइंडिंग आप वहाँ पे यूज करेंगे जहाँ आपको लो करंट हाई वोल्टेज की रिक्वायरमेंट हो, क्योंकि जो लैप वाइंडिंग उसमें नंबर ऑफ पैरेलल पाथ ज़्यादा होते हैं, कितने होते हैं, नंबर ऑफ पोल्स के बराबर होते हैं, और वेव वाइंडिंग में आपके जो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ है वो कम होते हैं, वो हमेशा दो ही होते हैं, नंबर ऑफ पोल जो मर्जी हो। ठीक है, तो इसलिए नेक्स्ट आपका है कम्यूटेटर्स। कम्यूटेटर्स जो इसी पे शाफ्ट के ऊपर माउंट रहेंगे कम्यूटेटर्स। ठीक है, कम्यूटेटर सेगमेंट या कम्यूटेटर बार जिनको बोलेंगे। तो जो ये आर्मेचर वाइंडिंग की जो कॉइल्स के कंडक्टर है वो इसके साथ जुड़े होंगे, और जो कम्यूटेटर है वो क्या करता है, इसका दो पर्पस रहेंगे। जनरेटर के केस में ये एसी जो अंदर बन रही है उसको डीसी में कन्वर्ट करेगा ताकि हमें डीसी जनरेटर से डीसी आउटपुट मिले। अगर डीसी मोटर है तो डीसी मोटर के केस में जो हम डीसी Power बाहर से दे रहे हैं तो उसको एसी में कन्वर्ट कर रहा है, जिसके कारण इसमें यूनिडायरेक्शनल टॉर्क प्रोवाइड हो रहा है कम्यूटेटर की हेल्प से। जो कम्यूटेटर है ये एसी से डीसी कन्वर्ट कर रहा है, डीसी के केस, सॉरी डीसी जनरेटर के केस में, और कम्यूटेटर सेगमेंट्स जो रहते हैं इसमें वो कितने होते हैं, नंबर ऑफ कॉइल्स के बराबर होते हैं। कम्यूटेटर सेगमेंट्स जो मैंने यहाँ पे बनाए हैं ये कम्यूटेटर सेगमेंट जो है आर्मेचर कॉइल्स के बराबर होते हैं। जितनी नंबर ऑफ आर्मेचर कॉइल्स होंगी उतने ही आपके कम्यूटेटर सेगमेंट्स होंगे। ठीक है, नेक्स्ट आपके ब्रशेस। दोस्तों जो ब्रशेज होते हैं इनका काम होता है करंट को कलेक्ट करना। इन कम्यूटेटर के कम्यूटेटर सेगमेंट्स के ऊपर आपके ब्रशेज रहेंगे, ठीक है, जो कि क्या करेंगे, करंट को कलेक्ट करेंगे। ठीक है, इस तरह से कंडक्टर बाहर निकलेंगे, फिर इसमें यहाँ पे लोड कनेक्ट कर दिया मान लो मैंने, तो ये करंट कलेक्ट करके बाहर आएगा, लोड की ओर फ्लो होगा। ठीक है, जो करंट कलेक्ट करेगा वो करेंगे ब्रशेज, आपके करंट को कलेक्ट करेंगे, या तो ये कार्बन के होते हैं या फिर कॉपर के होते हैं। मोस्टली हम कार्बन के ब्रशेज यूज़ करते हैं। ठीक है, इनका काम क्या है, करंट को कलेक्ट करना फ्रॉम कम्यूटेटर बार या कम्यूटेटर सेगमेंट। ठीक है, और जो कम्यूटेटर सेगमेंट है इनके बीच का इंसुलेशन जो रहेगा, हर सेगमेंट के बीच में इंसुलेशन प्रोवाइड होता है। हम माइका इंसुलेशन यूज़ करते हैं, माइका इंसुलेशन को यूज़ किया जाता है इंसुलेशन पर्पज़ के लिए। हर सेगमेंट के बीच में इंसुलेशन दी जाती है माइका इंसुलेशन से। ठीक है, और उसके बाद आपका एंड होजिंग आती है। दोस्तों क्या होता है, जो आपका आर्मेचर है उसको फ्रंट और एंड, जो उसका फ्रंट एंड है और जो इसका रियर एंड है उसमें इसमें होजिंग प्रोवाइड की जाती है इसके सपोर्ट के लिए। तो जो होजिंग है, जो फ्रंट एंड में जो होजिंग दी जाती है वो बेयरिंग को सपोर्ट करती है और साथ में जो ब्रश असेंबली है उसको भी सपोर्ट करती है। जो इसके रियर, रियर एंड में जो, अ, इसमें हाउसिंग यूज़ की जाती है वो सिर्फ बियरिंग को सपोर्ट करती है, ठीक है। ये बियरिंग क्या है? बियरिंग दोस्तों क्या करती है, ये जो रोटेटिंग पार्ट है उसको फ्रिक्शन फ्री रोटेशन प्रोवाइड करता है, ताकि उसमें कोई फ्रिक्शन ना मिले उसकी रोटेशन के लिए, वो विदाउट फ्रिक्शन रोटेट करे आसानी से। तो बियरिंग हेल्प करती है उसको आसानी से घूमने में, ताकि उसमें कोई फ्रिक्शन एग्जर्ट ना हो। और ये बॉल बियरिंग हो गया, रोलर बॉल बियरिंग होंगे, रोलर बियरिंग होंगे या तो बॉल बियरिंग होंगे, और ये हाई कार्बन स्टील के बने होते हैं। और जो आपका शाफ्ट है दोस्तों, उसके बाद आपका जो शाफ्ट है वो आपका एमएस का बना होता है, एमएस का, जिसके ऊपर आपका आर्मेचर कोर रहता है, कम्यूटेटर बार्स रहते हैं, ठीक है, कम आर्मेचर कोर रहता है, कम्यूटेटर बार्स रहते हैं, कूलिंग जो फैन है वो सारे शाफ्ट के साथ की की हेल्प से जुड़े होते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया इसमें की होती है एक अंदर, जिसकी हेल्प से सारे जुड़े होते हैं। शाफ्ट घूम रही है तो ये सारी चीज़ें घूम रही है, कौन कौन, armature core, commutator, cooling fan, ये सारे घूम रहे हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, जो आपका प्राइम मूवर है वो कपल है इस शाफ्ट से, तो जो प्राइम मूवर जो मैकेनिकल एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है तो उस मैकेनिकल एनर्जी को ट्रांसफ़र कर रहा है जनरेटर की ओर, जनरेटर उस मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। मोटर के केस में जो मैकेनिकल एनर्जी मोटर प्रोवाइड कर रही है उस मैकेनिकल एनर्जी को ट्रांसफ़र कर रहा है टुवर्ड दी जो हमें आगे मैकेनिकल जो लोड लगाया है उसको वो मैकेनिकल एनर्जी प्रोवाइड कर रही है शाफ्ट, ठीक है। तो इस तरह से ये आपकी कंस्ट्रक्शन थी dc machine की, जिसमें आपके डीसी जनरेटर और डीसी मोटर दोनों आ चुके हैं। इसके अलावा आप अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, तो वहाँ पे हम डिस्कस कर लेंगे कि मैंने आपको ईच पार्ट इसका वैसे डिस्कस कर लिया है। ये जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं इसके पास, जैसे कि फ्रेम और योक जो कि आपका आउटर पार्ट है, ठीक है, और ये आपके इंटरपोल जो आपके यहाँ पे इंटरपोल्स रहते हैं ताकि जो आर्मेचर रिएक्शन है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, और साथ में जो आपके पोल हैं यहाँ पे पोल शूज़ और पोल कोर हैं, इनकी फेसेस पे आपकी कंपेंसेटिंग वाइंडिंग भी यूज़ होती है ताकि जो आर्मेचर रिएक्शन है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, या फिर इंटरपोल यूज़ कर लो या कंपेंसेटिंग वाइंडिंग यूज़ कर लो, ठीक है। जो पोल शू मैंने आपको बता दी, जो कि आगे जो प्रोजेक्टेड पोर्शन है इसको पोल शू बोलते हैं, और जो आपका कोर है ये वर्टिकल पोर्शन आपका पोल कोर है, ठीक है। और जो फील्ड और फील्ड कॉइल्स और एक्साइटिंग कॉइल्स आपकी इस कोर के ऊपर होती है, और जो पोल शूज़ को सपोर्ट कर रहा है ये दोनों उसके उन फील्ड कॉइल्स को सपोर्ट कर रहे हैं, और साथ में इनका पर्पस है जो ये पोल शू है ये क्या करता है, यूनिफॉर्म फ्लक्स डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है, फील्ड कॉइल को सपोर्ट कर रहा है, और साथ में ही साथ में जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है मैग्नेटिक Circuit का उसको इंक्रीज कर रहा है, ओके। तो नेक्स्ट है आपका आर्मेचर कोर, जो कि मैंने आपको बताया जो रोटेटिंग पार्ट है आपका ये आर्मेचर कोर है, ये आपका रोटेटिंग पोर्शन है जो आर्मेचर कोर जिसको हम बोलते हैं, और इसमें आपका आर्मेचर स्लॉट कटे होते हैं, बाहर इसके आर्मेचर स्लॉट कटे होंगे जिसमें आपके आर्मेचर कॉइल्स डाली जाएंगी, आर्मेचर कॉइल्स उसमें इंसर्ट की जाएंगी, और जो उसके बाद फिर कम्यूटेटर सेगमेंट आपके सेम रोटर जो रोटर पे ही होंगे, जो कि शाफ्ट के साथ ही जुड़े होंगे, तो उस पर कम्यूटेटर सेगमेंट्स होंगे। तो number of commutator segment number of coils के बराबर होंगे। तो कॉइल्स के जो कंडक्टर है वो कम्यूटेटर सेगमेंट के साथ जुड़े होंगे। और फिर ब्रशेज का काम रहता है, वो ब्रशेज कम्यूटेटर सेगमेंट्स के ऊपर लगे होंगे ब्रश होल्डर की हेल्प से, ठीक है, ब्रश होल्डर और स्प्रिंग की हेल्प से लगे होंगे जो कि करंट को कलेक्ट करेंगे। फिर एंड होजिंग होगी, दोनों एंड पे, रियर और फ्रंट दोनों एंड पे होजिंग होगी इस रोटेटिंग पार्ट को सपोर्ट करने के लिए। और फिर बियरिंग होगी फ्रिक्शनलेस रोटेशन प्रोवाइड करने के लिए। और शाफ्ट जो कि मैकेनिकल एनर्जी को ट्रांसफ़र कर रहा है टू और फ्रॉम जनरेटर, ठीक है, जनरेटर से जनरेटर को मैकेनिकल एनर्जी प्राइम मूवर से ट्रांसफ़र करा है। और मोटर के केस में मोटर से जो मैकेनिकल एनर्जी है उसको जो मैकेनिकल लोड आगे कनेक्ट किया होगा उसको ट्रांसफ़र कर रहा है। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep learning and take care.